लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी।
हाय व्यूअर्स, आज मैं आपको बहुत ही अच्छी कहानी सुनाने वाली हूँ, जिसका नाम Ali baba aur chalis chor है। तो आइए शुरू करते हैं। Ali baba aur chalis chor। बहुत अरसा हुआ, मुल्क बगदाद में दो सगे भाई रहते थे। बड़े भाई का नाम कासिम था और छोटे भाई का नाम Ali baba. कासिम लालची और खुदगर्ज इंसान था। वो अपने मतलब के लिए कुछ भी कर सकता था, जबकि Ali baba इंतहाई नेक और ईमानदार इंसान था। कासिम बहुत अमीर था, इसके बावजूद बहुत लालची था। हर वक्त दौलत हासिल करने के चक्करों में रहता। Ali baba एक गरीब लकड़हारा था। वो सारा दिन जंगल से लकड़ियाँ इकट्ठी करता और शाम को बाज़ार में फ़रोख्त कर देता। इस आमदनी से बमुश्किल उसका गुजारा होता, फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करता। एक रोज़ Ali baba जंगल में लकड़ियाँ काट रहा था। उसने देखा कि बहुत से सवार घोड़े दौड़ाते हुए चले आ रहे थे। Ali baba एक चट्टान के पीछे छुप कर बैठ गया। ये घुड़सवार एक बड़ी चट्टान के पास आकर रुक गए। फिर उन्होंने घोड़ों से उतरकर उन पर लदे हुए थैले उतार कर अपने कंधों पर लाद लिए। चोरों के सरदार ने चट्टान के पास खड़े होकर कहा, खुल जा सिमसिम। चट्टान फौरन एक एक तरफ सरक गई। सरदार चट्टान से गार में दाखिल हुआ। उसके साथ ही बाकी चोर भी गार के अंदर दाखिल हो गए। Ali baba हैरत से ये सब कुछ देख रहा था। उसका दिल पुकार पुकार कर कह रहा था, यकीनन ये लोग चोर हैं और चोरी का माल रखने के लिए यहाँ आए हैं। कुछ देर बाद वो चोर गार से बाहर आ गए और चोरों के सरदार ने कहा, बंद हो जा सिमसिम। इसके साथ ही चट्टान वापस अपनी जगह पर आ गई और चोर वहाँ से रवाना हो गए। उनके जाने के बाद Ali baba चट्टान के ओट से निकला और सामने वाली चट्टान के पास आकर बोला, खुल जा सिमसिम। इसके साथ ही चट्टान का दरवाज़ा खुल गया। Ali baba गार में दाखिल हुआ तो ये देखकर हैरान रह गया कि गार हीरे जवाहरात सोने चांदी और अशरफियों से भरी हुई है। Ali baba ने जल्दी से तीन तोड़े अशरफियों के उठाए और गार से बाहर आ गया। उसने वो तोड़े अपने गधे पर लादे। फिर गार के दहाने पर आकर कहा, बंद हो जा सिम सिम। इसके साथ ही गार का दरवाज़ा बंद हो गया। Ali baba अशरफियों के तोड़े लेकर घर आ गया। उसकी बीवी इस कदर अशरफियाँ देख कर हैरान रह गई। Ali baba ने उसे सारा वाकया सुनाकर कहा, खबरदार इस बात का किसी को पता ना चले, वरना हम किसी मुसीबत में फंस जाएंगे। उसने अपनी बीवी से कहा, ऐसा करो, कासिम के घर से जाकर तराजू ले आओ, हम अशरफियों को तोल कर ज़मीन में दफन कर देंगे। Ali baba की बीवी कासिम के घर गई। कासिम घर पर मौजूद नहीं था। कासिम की बीवी भी बड़ी चालाक औरत थी। अली अली Ali baba की बीवी ने जब उससे तराजू मांगा तो वो हैरान हुई कि भला इन्होंने तराजू का क्या करना है। बहरहाल उसने तराजू दे तो दिया, मगर चुपके से तराजू के नीचे थोड़ी सी गोंद चिपका दी। Ali baba की बीवी तराजू लेकर आ गई। घर आकर Ali baba को तराजू तराजू दे दिया तो उसने जल्दी जल्दी अशरफियाँ तोल कर वापस तोड़े में डालनी शुरू कर दी। एक अशरफी तराजू के पलड़े के नीचे गोंद से चिपक कर रह गई। Ali baba ने तराजू कासिम के घर वापस भिजवा दिया। कासिम की बीवी अशरफी देखकर हैरान हो गई। रात को जब कासिम घर आया तो उसने उसे सारा वाकया सुनाया। वो फ़ौरन Ali baba के पास गया और उससे पूछा। Ali baba ने घबरा कर सारी बात बता दी। कासिम उस शाम अपने बेहतरीन घोड़े लेकर गार के सामने पहुंच गया और बुलंद आवाज़ में कहने लगा, खुल जा सिम सिम। गार का दरवाज़ा फ़ौरन खुल गया। कासिम गार में दाखिल हुआ तो इतनी सारी दौलत देखकर हैरान रह गया। उसने आधी दौलत समेटी और गार के दरवाजे की तरफ बढ़ा, मगर बदहवासी में गार का दरवाज़ा खोलने वाले अल्फाज भूल गया। कभी कहता खुल जा सोम सोम, कभी कहता खुल जा सोमी सोमी। गार का दरवाज़ा ना खुला। अब तो कासिम बड़ा घबराया।
इतने में डाकू भी आ गए। जब उन्होंने कासिम को गार में मौजूद देखा तो गुस्से से आग बगूला हो गए। उन्होंने तलवारों के वार करके उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए। फिर वो लूट का माल रख कर वापस चले गए। सुबह तक जब कासिम घर ना आया तो कासिम की बीवी बड़ी परेशान हुई। Ali baba को पता चला तो वो कासिम की तलाश में घर से निकला। गार में पहुंचकर उसने देखा कि गार में कासिम की लाश के टुकड़े पड़े हुए हैं। उसने उन टुकड़ों को एक थैले में डाला और गार से बाहर आ गया। कासिम की बीवी ने जब उसके की लाश देखी तो वो रोने लगी। Ali baba को भी कासिम के मरने का बड़ा दुख हुआ। उसने कासिम की बीवी को तसल्ली दी, फिर लाश के कफन दफन का बंदोबस्त करने लगा। Ali baba की कनीज़ मर्जीना बड़ी अक्लमंद थी। उसने Ali baba को मशवरा दिया कि अगर लाश को सी कर एक कर दिया जाए तो कफन दफन में आसानी रहेगी। Ali baba को मर्जीना का मशवरा पसंद आया। मर्जीना ने कहा कि वो एक मोची को जानती है जो हकीम भी है। Ali baba ने उसे मोची को लाने के लिए भेज दिया। मर्जीना मोची की आंखों पर पट्टी बांध कर घर ले आई और उसे दो अशरफियाँ दी। मोची ने बड़ी महारत से लाश को सी दिया। अब मर्जीना ने दोबारा मोची की आंखों पर पट्टी बांधी और उसे वापस छोड़ आई। उधर जब chalis chor गार में वापस आए तो उन्होंने कासिम की लाश के टुकड़ों को गायब पाया। वो बड़े हैरान हुए। उन्हें यकीन हो गया कि कोई और आदमी भी है जो गार के राज से वाकिफ हो चुका है। अब एक चोर भेस बदल कर शहर में आया। दो ही दिनों में उसने उस मोची का पता चला लिया जिसने कासिम की लाश के टुकड़ों को सिया था। उसने चार अशरफियों का लालच देकर उससे उस घर का पता मालूम करना चाहा। मोची ने कहा, घर तो मैंने नहीं देखा, तुम मेरी आंखों पर पट्टी बांध दो, मैं तुम्हें उस घर तक ले चलूँगा। अब चोर मोची को लेकर रवाना हुआ। मोची अंदाजे से कासिम की हवेली तक आ गया और उसकी हवेली के दरवाजे पर निशान लगा कर चला गया। उधर जब मर्जीना अपने घर से बाहर निकली तो उसने देखा कि कासिम के घर के दरवाजे पर चाक से निशान लगाया गया है।
उसने चाक लेकर तमाम घरों के दरवाज़ों पर निशान लगा दिए। थोड़ी देर बाद चोर अपने सरदार को लेकर वहाँ पहुँच गया। उसने देखा कि तमाम घरों के दरवाज़ों पर निशान लगे हुए हैं। अब तो वो बड़ा परेशान हुआ। अब सरदार खुद उस मोची के पास पहुँचा। मोची सरदार को लेकर कासिम के मकान पर पहुँचा। सरदार ने निशान लगाने के बजाय घर को खूब अच्छी तरह देखा और वहाँ से चला गया। Ali baba ईशा की नमाज़ पढ़कर घर आया तो दरवाजे पर दस्तक हुई। उसने दरवाज़ा खोला। सामने एक आदमी खड़ा था। वो बोला, जनाब, मैं तेल का सौदागर हूँ। मेरे पास तेल के चालीस मटके हैं। मुझे एक रात के लिए अपने घर में रहने दें, सुबह चला जाऊँगा। Ali baba ने उसे इजाज़त दे दी। वो आदमी चोरों का सरदार था और उन मटकों में तेल के बजाय chalis chor थे। रात को जब मर्जीना चिराग चलाने लगी तो चिरागों में तेल नहीं था। वो थोड़ा सा तेल लेने के लिए उन मटकों के पास आई तो एक मटके से आवाज़ आई, सरदार, क्या मैं बाहर आ जाऊं? ये सुनकर मर्जीना हैरान रह गई और सारी बात समझ गई। फिर मर्जीना उस मटके के पास पहुंची जिसमें वाकई तेल था। उसने एक मटके से तेल निकाल कर खूब गर्म किया। फिर थोड़ा थोड़ा तेल तमाम मटकों में अंडेल दिया। तमाम चोर जलकर मर गए। आधी रात को जब चोरों का सरदार वहाँ आया तो उसने अपने तमाम साथियों को मुर्दा हालत में पाया। ये देखकर वो वहाँ से भाग खड़ा हुआ। सुबह मर्जीना ने Ali baba को सारा वाकया सुनाया तो Ali baba बहुत खुश हुआ और उसका शुक्रिया अदा किया। अब चोरों के सरदार ने Ali baba की दुकान के पास एक दुकान ली और वहाँ कारोबार करने लगा। एक दिन Ali baba के बेटे ने सरदार की घर दावत की। सरदार ने दावत कबूल कर ली। चूँकि सरदार ने अपना भेस बदला हुआ था, इसलिए Ali baba उसे पहचान ना सका, मगर मर्जीना ने उसे पहचान लिया था। खाना खाने के बाद सरदार ने मर्जीना से कहा, तुमने बहुत लजीज खाना पकाया है, इसलिए मैं तुम्हें इनाम देना चाहता हूँ। ये कहकर उसने जेब में हाथ डालना चाहा तो मर्जीना ने फुर्ती से खंजर निकाल कर सरदार के सीने में घोंप दिया। सरदार तड़प कर गिरा और मर गया। मर्जीना ने Ali baba को तमाम वाक़या सुनाया तो Ali baba बहुत खुश हुआ। उसने अपने बेटे की शादी मर्जीना से कर दी और यूँ सब हंसी खुशी ज़िंदगी बसर करने लगे। ख़त्म शुद।